दिल्ली समय साथ योसफ अंसारी है प्रेम कुमार जी भी है और कलकत्ता समय साथ मौझूद निरेंदर नागर जी आपको का बहुत-बहुत स्वागत है सबसे पहले प्रेम कुमार ये सवाल कि ये लुंगी धारी गोल्ड टोपी जालीदार ये कौन लोग है ये कहां से आते है अपने को अज मूट करना पड़ेगा प्रेम कुमार जी आशुतोष जी आपके प्रेशन से स्तीधे मैं जो रिलेट कर पा रहा हूं उस बयान को जो कि पधान मंत्री नरेंद मोधी जी ने धारकंड विधान सबाचुनाओ के दोरान दिया था कि पहनावे से प्रदर्शन का है उनको उनके पहनावे से हम सपड़ों से पहचान करते हैं तो यह जो है एसा नहीं है कि इन्होंने कोई क्रियेट किया है कि प्रदान मंत्री जी के उस बयान को पसंद किया था उस समय के अगर प्री पोल्स अगरे लिये जाए जब चुनाओ हो रहे थी तो रगवर्दास जी मुक्ष्यमंत्री थे और हेमन सोरें आज मुक्ष्यमंत्री हैं दोनों की बीच पॉपलरिटी का जो वोट था वो लगवग 12% का फर्क रगवर्दास जी के पाक्ष में था इ एक सच्चाई है इसके बाद आप देखें पश्टिम बंगाल में योगी आदितिनाथ जी ने जो भी बयान दिये सबको जनता ने खारिश किया या फिर मध्य प्रदेश के चुनाओं में भी योगी आदितिनाथ जी ने जाकर हनुमान वाला बयान दिया था और उसको जाती अच्छा उठा रहे कि केशो प्रसाद मौरी में ऐसी बात क्या अगई कि वह एग्रेसिव बयान देरें पहले तो उनको ऐसे बयानों के यह नहीं जाना जाता था जी निश्टित प्रूप्ते पिछले चुनाओं में केशो प्रसाद मौरी के नित्वितु में भारतिय जनता पार्ट ने चोटी जातियों को जो चोटी बडिकaltet करता लेकिन तरह से बोल चैयलки भाषा है उन जातियों को गयर सवह्ण्यात्यों को इकठा करने का जो उन्होंने कोशिक कि एती उसके हिसाब से वो नेत्रत एक्षिवल नेत्रतु उनका था लेकिन उनको नेत्रतु का मौका नहीं मिला नेत्रतु इस संगे की ओर से ठोप दिये गए और ऐसा बैक्ती आपको याद होगा कि इसी मंझ पर करीब दो धाई महीने पहले आपके ही साथ डिबेट करते हुए मैंने एक बात कही थी कि अगर योगी आदित दिक्कत हो लेकिन मुझे कहने में बिल्कुल दिक्कत नहीं है क्योंकि हम यह जानते हैं हम यह मानते हैं कि यह हिंदु का मुद्दा जो है अकेले उत्तर प्रदेश में काम करने वाला नहीं है राम मंदिर का मुद्दा इसके बीजेपी चिनाव नहीं जीत रखती है इसका इसका मेरी सोच के पीछे वज़ाई यह है कि पहले भी जब मालीजे अहिद्या में बाबी विद्वन्स हुए थे तो उसक्त कई सप्कारे बर्खास हुई थी था उन सरकारों को पलट वियाता आई पूरे देश में भी निर्मान से जीती हो पीजेपी‍टा लेकिन मेरा मानना है कि हिंदुक्त के एजन्डे पर पहले जीत मिले और योगी आदितिनात को इस रूप में जो नेतृत के रूप में पेश किया जा रहा है तो पहले जो जो प्रसाद जी पर लोटता हूं कि नोंने क्यों बयान दिया तो वो जो उनका नित्रत जो दमित रह गया आगे नहीं बढ़ पाया उसके लिए competition का भाव जो है अंदर में चल रहा है कि कैसे योगी आदितनाथ से की बड़ा firebrand बन करके उबरा जाए और वो कोई नया रास्ता नहीं वही घिसा पिका रास्ता जो पिट चुका है जिससे पाटी हार चुकी है उसी रास्ते पर योगी तुकेशो प्रसाद मोर्जी चलते दिख रहे हैं आपके दोनों प्रशनों का उत्तर होगा सत्त हिंदी का एप डाउलोड करें गूगल प्ले स्टोर पर